Hello all lovely foodies, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Instant mithai जो कि है Kalakand. तो ये मैक्सिमम से मैक्सिमम हम लोग बनाने वाले हैं 20 से 25 मिनट में और बहुत आसान है इसको बनाने के लिए, बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट्स में हम ये बनाने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है 200 ग्राम पनीर। तो यहाँ पर मैं अमूल मलाई पनीर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो आपके घर पे जो भी अवेलेबल पनीर है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने जो पनीर लिया है उसको हमें ग्रेट करना है। एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप इसको कद्दूकस करें ना तो एकदम जो बारीक वाली साइड होती है ना कद्दूकस की, उससे आप ग्रेट करिएगा। उससे ना बहुत पतला पतला ग्रेट होएगा ये और इससे हमारी Kalakand बहुत अच्छी बनेगी। तो देखिए हमने इसको ग्रेट कर लिया है अच्छे से। अब हम एक पैन लेंगे, पैन में हमें डालना है दो चम्मच के बराबर घी। जो अपनी खाने वाली चम्मच होती है ना, वो चम्मच से हम इसमें नाप के दो चम्मच घी डालेंगे और साथ में हम ऊपर से इसके डाल देंगे जो हमने पनीर कद्दूकस करके रखा था उसको। अब हमें इसको कंटिन्यूस चलाना है कम से कम डेढ़ से दो मिनट के लिए। इसको ओवर कुक नहीं करेंगे हम, खाली डेढ़ से दो मिनट इसको चलाएंगे। और डेढ़ से दो मिनट बाद आप इसको देखेंगे ये हल्का हल्का ना मशी सा हो जाएगा, थोड़ा मैश होने जैसा हो जाएगा। उसके बाद हमें इसमें डालना है डेढ़ कप दूध। तो दूध यहाँ पर आपको उबला हुआ यूज़ करना है जिसमें मलाई लगी हुई हो। अगर आपके आ, मलाई नहीं भी है तो भी चलेगा, आप डेढ़ कप दूध नॉर्मली भी ले सकते हैं, बट हल्का जो गर्म किया हुआ दूध रहता है ना, आप उसको इसमें यूज़ करिएगा। तो दूध डाल लेने के बाद हम इसको चला लेंगे। जैसे ही इसमें बॉईल आने लगेगा तो हमें आंच को एकदम तेज़ कर देना है गैस की और इसे ना तेज़ आंच पे ही पकाना है। तो जैसे जैसे हमारा ये दूध पकता रहेगा ये रिड्यूस हो जाएगा, तो ये हमारा जो पनीर है वो गाढ़ा होने लगेगा। तो जैसे ही इसमें दूध की क्वांटिटी बहुत कम रह जाएगी, हम इसमें डाल देंगे कम से कम छः चम्मच चीनी या स्वाद अनुसार चीनी। आपको जितना मीठा चाहिए आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो अपने खाने वाली चम्मच होती है उसके नाप से छः चम्मच के बराबर चीनी इसमें डाली है। और चीनी जैसी आप इसमें डालेंगे ना तो आप देखेंगे इसमें ना हल्का हल्का पानी जैसा आने लगेगा। तो जो चीनी है ना उसकी चाशनी टाइप की बनती है, तो उससे ना हल्का लिक्विड ही हो जाता है ये। उसके बाद फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैंने इसमें डाला है आधी चम्मच के बराबर इलायची पाउडर। अगर आपको इलायची नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इलायची से थोड़ा अच्छा फ्लेवर आता है मिठाइयों में, तो इसको आप कोशिश करिएगा ऐड करने की, आपको अच्छा लगेगा। तो ऑलमोस्ट सारा दूध जो है वो रिड्यूस हो चुका है, बस हल्का हल्का बचा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पौना कप के बराबर मिल्क पाउडर। आपके पास जो भी मिल्क पाउडर अवेलेबल है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे आप देखेंगे ये जो पनीर है वो एकदम गाढ़ा हो जाएगा और इसका सारा दूध रिड्यूस होके पानी एकदम ख़त्म हो जाएगा और हमारा जो Kalakand है वो ऑलमोस्ट रेडी होने में है। अब मिल्क पाउडर डाल लेने के बाद अब हम इसे एक मिनट तक कंटिन्यूसली चलाएंगे और गैस को बंद करके इसको निकाल लेंगे गैस से। तो अब हमें एक रेक्टेंगल या कोई भी बॉक्स आपके पास है आप उसको ग्रीस कर लीजिए हल्का हल्का घी से।
और उसमें डाल देना है हमें पूरा जो हमने पेस्ट ये बनाया है उसको। तो अच्छे से ही पेस्ट को इसमें डाल लेने के बाद हमें पूरा स्प्रेड कर देना है इसको अपने बॉक्स पे और एकदम इसको ना बराबर कर देंगे हम चारों तरफ से। कोई भी करची की मदद से या चम्मच की मदद से आप इसको बराबर कर दीजिए और उसके बाद हम इसको गार्निश करेंगे पिस्ता से। और अगर आपको ये बिना पिस्ता के पसंद है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं या फिर आप पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट उसमें ऊपर से एकदम बारीक बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ केसर के जो धागे होते हैं उनको भी इसके ऊपर गार्निशिंग में यूज़ कर रही हूँ। इससे भी अच्छा अच्छा फ्लेवर हमको मिलेगा अपनी मिठाई में। अब हमें इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो इसमें कम से कम 30 से 45 मिनट लगेगा इसको ठंडा होने में। तो उससे पहले 15 से 20 मिनट बाद हम क्या करेंगे, इसमें कट्स लगा लेंगे। तो जिस भी शेप की आपको ये मिठाई चाहिए आप वैसे कट लगा लीजिए इसमें और इसको रूम टेम्परेचर पे आने के लिए छोड़ दीजिए। तो ध्यान दीजिएगा इसको फ्रिज में बिल्कुल भी ना रखें ठंडा होने के लिए, नहीं तो ये थोड़ी कड़क हो जाएगी और इसमें सॉफ्टनेस नहीं रहेगी। तो ठंडी हो जाने के बाद ये मिठाई कैसे निकल के आएगी मैं आपको दिखा देती हूँ। क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है तो आप किसी चम्मच की, चाकू की या एकदम प्लेन सरफेस वाली किसी करची की मदद से आप इसको निकालिएगा और देखिए ये कितनी सॉफ्ट हमारी मिठाई बनके तैयार हुई है। तो ये जो मिठाई आज हमने बनाई है ना, ये एकदम हलवाई जैसे टेस्ट करने वाली है और आप यकीन नहीं मानेंगे जब आप इसको खाएंगे ना आपको पता भी नहीं चलेगा और 20 से 25 मिनट में आप एकदम हलवाई जैसी Kalakand बना के तैयार कर चुके होंगे। तो मिठाई को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको आज की ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि इसी तरह की फ्यूचर में आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। तो अभी के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching.